नमश्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुक्ला और आप देख रहे हैं पोल्ट स्काय हमें से जादतर लोग जब मक्का खरीते हैं तब उसके मुलाइम रेशो को अंदेखा कर देते हैं और उसे फेक देते हैं इन मुलायम रेशो को कॉन सिल्क कहा जाता है और इसके अंदर ही भुटे के दाने रहते हैं कॉन सिल्क में ऐसे तद्व मौजूद होते हैं जिनसे दिल की बिमारी और हाई कॉलस्ट्रॉल से बचाव करने में काफी असरदार तरीके से काम करते हैं इसके साथ ही ये बॉडी में ग्लूकोस के स्तर को भी बनाये रखते हैं ताजा या फिर सुखा कर दोनों रूपों में कॉन सिल्क का इस्तमाल किया जा सकता है कई बिमारीों के दवा के लिए भी इसे प्रयोग में लाया जाता है पत्री की समस्या, डाबिटीज, जनम से दिल की समस्या, हाई ब्लड प्रेशर और चक्कर आने जैसी कई परिशानियों से बशने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है इस वीडियो के जरीए आए जानते हैं कौन सिल्क से सिहत को होने वाले फाइदों के बारे में हाई ब्लड शुगर से परिशान लोगों के लिए गुट्टे के देशे बहुत फाइदिमन्द हैं ये बॉडी में इंसुलीन की मातरा को बढ़ा कर शुगर लेवल को कम करता है मक्य के देशे जिनका इस्तमाल आप कभी नहीं कर पाए उसमें विटामिन सी की मातरा बहुत होती है ये एक अच्छा एंटियोक्सिडिंट है और काडियो वेस्कुलर रोग से बचाने में सहयता करता है ये ब्लड सर्कुलेशन को बहतर करता है गठिया की समस्या होने पर जोडू में तेज दर्द होता है और ऐसा खून में यूरिक आसिड का स्तर बढ़ जाने की वजह से होता है कौन सिल्क गठिया की समस्या में भी राहत पहुंचाता है इसके दर्द से निजात पाने के लिए दिन में दो बार मक्के के रेशु से तयार की हुई चाय पिये किड्नी की समस्या के लिए घरीलू इलाज अपनाना चाहते हैं तो कौन सिल्क का इस्तमाल करें ये यूटी आई ब्लाडर इंफेक्शन पत्री यूटिनरी सिस्टम में सूजन जैसी परिशानी में असरदार तरीके से काम करता है लंबे समय से सरदर्द की परिशानी से जूज रहे हैं तो कौन सिल्क टी का सेवन करें ये आपको स्ट्रेस और टेंशन में राहत देगा इतना ही नहीं कंधे, गर्दन, जबड़े की अक्रन को दूर करने में भी ये मदद करता है ये व्यक्ति के डाइजेस्टिफ सिस्टम को बेहतर बनाने के लिए काम करता है रिसर्च में पाया गया है कि मक्के के रेशे लिवर द्वारा बाइल सेक्शन को बढ़ाते हैं बाइल गॉल ब्लाडर में एककत्र होता है जो भोजन को सही से पचाने में मदद करता है मके के रेशो में बीटा कैरेटिन, मेंथॉल, सेलेनियम, नियासिन और भी कई दूसरे जरूरी पोशक तत्व पाये जाते हैं जो दूसरे पौधों में आसानी से नहीं मिलते कौन सिल्क में कम क्यालरी होती है इससे वजन कम करना आसान हो जाता है इससे बनी चाय पीने से पेट भरे रहने का एहसास होता है और ये शरीर को डिटॉक्स करने में मदद करता है तो अचा से संबंधित समस्या जैसे रैशो, मोहा से, खुजली, कीडे का काटना, खरोच आदी से भी ये राहा दिलाता है इसमें मौजूद अंटी बैक्टीरियल और अंटी सेप्टिक गुड संक्रमण से रक्षा करते हैं आपको बता दें कि मखे की रेशो को सीधे खाने का कोई तरीका नहीं है आप इसका सेवन चाय के तौर पर कर सकते हैं इस वीडियो में फिलाल इतना ही हम जल्द लोटेंगे ऐसी ही जानकारियों के साथ तब तक के लिए जुड़े रहें बोल्ट स्काय से